दुनिया की पांच सबसे खतरनाक और खूंखार आदिवासी जंजातियां जिनके पास जाना खतरे से खाली नहीं है और उनका पूरा जीवन ही अलग है। दोस्तों, ये जंजाती ब्राजील के घने जंगलों में रहती है। ये जंजाती खेती भी करती है और साथ में शिकार भी। अब इस जंजाती के केवल चार लोग ही जिन्दा है। जी हाँ, आपने बिलकुल सही सुना, दरसल इनकी जंजाती में कई लोग थे, लेकिन फिर कुछ व्यापारियों के जुंड ने इन पर हमला किया था, जिसमें इनके साथ लोग को मार दिया गया। बाहरी लोग यहाँ पर रास्ता बनाना चाहते थे, लेकिन ये अपने घर को तूटते नहीं देख सकते थे और बस साथ लोग बचे थे। लेकिन उन साथ में से भी तीन की मौत हो गई और अब बस चार लोग बचे। ये चार लोग अपना खयाल रखते और खुद ही अपन अपने बारे में बताया, उसके बाद इन्होंने इनसानों से बात ही नहीं की। वो तो वही जानता है। इस जन्जाती में काफी अलग रस्म को निभाया जाता यह मरे हुए लोगों को एक खास तरीके से काला लेप लगाते और फिर उन्हें दफनाते हैं। इसके चलते उनका शरीर कई सालों बाद भी अच्छी हालत में रहता है। उसकी लड़ाई करने के स्किल और तीरंदाजी के तरीकों को देखते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि आदिवासी तरीके से रहने वाले लोगों के पास युद्ध के बहुत ही खतरनाक तरीके होते हैं। जब ब्रिटिश लोगों ने इसके जमीन को हत्याना चाहता तो इस आदिवासी समुदाय ने ब्रिटिश सैनिकों को बहुत बुरे तरीके से हराया था। नमबर दो सेंटिनली स्ट्राइब। दोस्तों भारत के अंडमान दीप समूह में निवास करने वाली यह जनजाती काफी खतरनाक है। इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता ह कि इस जनजाती के लोगों का रहन सहन, खान पान और रीती रिवाज आदी से जुड़ी कोई भी जानकारी हमारे पास उपलब्ध नहीं है। क्योंकि जो कोई भी सेंटिनल आइलेंड के करीब गया तो उसे इस जनजाती के लोगों ने मौत के घाट उतार दिया। भारत सरक इस जनजाती ने आधुनिक सभिता को पूरी तरह नकार दिया है। वहां के लोग पूरी तरह से जंगली शिकार और फौलाद की तरह अपना जीवन व्यतीत करते हैं। अब हम आपको जिस आदिवासी समुदाय के बारे में बताने जा रहे हैं ये दुनिया के सबसे खतरनाक दिखने वाले आदिवासियों में से एक है जो पापुआ न्यू गिनी के जंगली इलाकों में रहते हैं। इन्हें मिट्टी से लिप्टा हुआ इंसान के रूप में देखा जाता है। दरसल ये जब भी अपने शिकार पर निकलते हैं या फिर कभी जंग पर निकलते हैं तो अपने पूरे शरीर और चेहरे पर मिट्टी लपेट लेते हैं। अपने पूरे शरीर को सफेद रंग से रंग लेते हैं और अपनी उंगलियों पर बांस लगा ले इन में से किस जनजातियों का कल्चर आपको सबसे अच्छा लगा? कॉमेंट में जरूर बताईएगा. साथ ही अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और पेज को फॉलो जरूर करिएगा.